Every month four and five exam होते हैं और उनमें वन और टू एग्ज़ाम हमें हमेशा इजी देखने को मिलते हैं। बट एक सबसे बड़ा वहम है, आप मेरी वीडियो देख रहे हो, शायद आपके मन में भी होगा कि हमें एकेडमिक और जनरल के साथ एग्ज़ाम इजी देखने को मिलता है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप रीडिंग के लेवल की बात करो, रीडिंग का लेवल हमें हमेशा ही मॉडरेट प्लस डिफ़िकल्ट टाइप का ही देखने को मिलता है। आप चाहे कोई भी एग्ज़ाम उठा लो, ठीक है, मैं झूठ नहीं बोलता आपको। अगर आपने किसी से झूठ सुनना है तो आप किसी भी यूट्यूब या किसी भी टीचर से पूछ सकते हो, वो आपको बता देंगे कि भाई झूठ क्या है, क्योंकि वो कहेंगे ईजी भी आता है, बट ऐसा नहीं है। ielts के पास ओनली एक ही वीक पॉइंट है स्टूडेंट्स का, वो है रीडिंग। सो उसमें स्कोर बहुत कम हो जाता है। बट हमारे वाले नाइन नाइन ले जाते हैं क्योंकि उनको रीडिंग का एक पैसेज आ गया, रीडिंग के टू पैसेज आ गए, राइटिंग टास्क वन आ गया, टू आ गया, लिसनिंग एंड स्पीकिंग उनको हंड्रेड परसेंट prediction में से देखने को मिली। स्क्रीन के ऊपर प्रूफ आपके अवेलेबल है, विद स्क्रीन रिकॉर्डिंग है। अगर किसी स्टूडेंट को prediction चाहिए, ये एक पेड मटेरियल है, आप मुझे whatsapp के ऊपर मैसेज करके इनको परचेज़ कर सकते हो। अब बात करते हैं ईजी एग्ज़ाम हमें कौन सा देखने को मिल सकता है, किसका लेवल मुझे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट नहीं लगना चाहिए। जैसे मैं एग्ज़ाम अपने सेंटर में प्रैक्टिस करता हूँ या फिर मैं घर पे बैठ के प्रैक्टिस करता हूँ, उसी के डिपेंड होकर मैं अपने एग्ज़ाम को अगर क्लियर कर दूँ तो मैं अपना six point five seven score ले सकता हूँ या फिर नहीं ले सकता। जो हमारे एग्ज़ाम रेकमेंड कर रहे हैं स्टूडेंट्स को, हम कर रहे हैं ओनली twelve and twenty one. Twelve and twenty one आप बुक कर सकते हो। अगर आपका स्कोर फाइव पॉइंट फाइव या फिर सिक्स आ रहा है मॉक टेस्ट में तो आप ट्वेंटी एट बुक करना। अगर आपका स्कोर फाइव पॉइंट फाइव या फिर सिक्स आ रहा है तो ट्वेंटी एट बुक करना। अगर आपका स्कोर बढ़िया आ रहा है तो आप ट्वेल्व या फिर ट्वेंटी वन एग्ज़ाम बुक कर कर भगवान का नाम लेकर हार्ड वर्क कर कर अपनी लाइफ को बेटर बना सकते हो। अगर किसी को prediction चाहिए, again I am saying to you, you can drop me message on my whatsapp, but message तभी करना अगर उस पीडीएफ को ओपन कर कर हार्ड वर्क करना है तो। अगर हार्ड वर्क करना ही नहीं है तो प्लीज़ मैसेज भी मत करना।